मेरा पहला सवाल जाता है मनोज यादव जी को मनोज यादव जी जब जीत ही रहे हैं तो EVM को क्यों कोस रहे हैं ये कॉंग्रेस पार्टी आपके साथ उतना confidence क्यों नहीं रख पारी जितना अखिलेश जी को है अखिलेश जी जो कह रहे हैं एक थी बीजेपी ये भारतिय जनता पार्टी का आगे से definition हो जाएगा तो ये कॉंग्रेस पार्टी इतनी डरी क्यों हुई है रोज EVM का एक नया बहाना क्यों खड़ा कर देती है क्योंकि मलिकार अरजुन खरगे ने जो सवाल पूछे थे election commission से चीफ election commissioner ने उनको जवाब दिया है तीन एनेक्सचर लगाए उसमें सारे सवालों के जवाब है फिर वो ही सवाल फिर वो ही सवाल हर चुनाव के चार दिन पहले सुप्रीम कोर्ट जाना भई EVM हटा दो 100% वीवी पैट कर दो 2019 में भी यही mind game था अब भी यही mind game है ऐसा क्यों है यादव जी नाविकार जी आपको नमस्कार आपके पैनल में बेठे सवी साथियों को नमस्कार लगबग धाई महिने के बाद पूरा जमीनी दौरा करने के बाद जहां जहां भी मौका मिला वहां काम करके आज मैं आपके सामने रूबरू हूँ और ये बड़ी हर्स की बात है और मुझे भी बड़ी खुसी हुई लेकिन जो जनता में मैं देख के आया हूँ उस पे ये 28,000 ओट का कोई असर नहीं पड़ेगा चुकि बीजेपी हर सीट पे लाखो ओट से आरने जा रही है अगर बैमानी भी की होगी मैं माल लेता हूं की होगी तो निश्चित तोर पे वो बैमानी भी काम नहीं आएगी चुकि जब कहते हैं जब हम सिलिप करते हैं तो हमें पकड़ने के लिए कोई एक पेड़ का ठूट भी नहीं मिलता जिस तरीके से नरेंद मोधी जी ने अमिस्सा जी ने इस देश की सबसे विसुसनिय संस्थाओं को लुल बना दिया है यह नया सब्द है लुल बना दिया है कि वो आकड़े प्रस्तुत करने में दस दिन लगा रही है तो इसका मतलब या तो कोई ओपियम जैसा नसा करवाते ह हैं या तो उन पे कोई कंपटी पे गंडग देते हैं कि जैसा हम कहेंगे वैसा आप करना तो यह देश में आविसुसनिता जो बढ़ रही है इस पे निश्चित तोर पे नरेंद मोधी को चुनावायोग को जितने भी लोग हैं सबको जबाब देना पड़ेगा लेकिन एक और भी मैं आपको बता दूँ जो आपके दरसक सुनना चाहते हैं अगर किसी तरीके की चुनावायोग ने हीरा फिरी की या कोई इस तरह का काम किया तो जनता बैटी है क्रांती करने के मूड में चुकि मैं जनता में जो खुस्बू सुंग के आया हूँ वो परिवर्तन की ह बदलाव करने की है और अगर जनता बदलाव करना चाहती है तो कोई एलेक्शन कमीशन कोई परधान मंतरी कोई ग्रह मंतरी उसकी कोई ताकत नहीं है चुकि इस पूरी दुनिया में भारत की ताकत भारत की जनता है तो इसलिए हम तो एक ही बात कहेंगे नरेन मोदी जी पर निजात दिलाई थी उनके भाईयों के अगर कहीं गलती से भी साठी पिकट आ रहे चड़के बन रहा है तो मोदी जी को बड़ा दर्द है तो क्या मनरेन मोदी जी को सरिफ बहनों से प्यार है भाईयों से नहीं प्यार है खैर जितना भी इस देश के तिहास में लिखा आएगा और जब जब एवियम का जिक्ट होगा जब किन भाईयों से प्यार है किन बेहनों से इस चर्चा पर लोट कर आती हूं लेकिन मनोज यादव जी संविधाने का संस्थाओं के लिए जो आपके शब्द हैं मुझे लगता इन शब्दों पर पुनर विचार करना चाह चीजें दिख जाएंगी लेकिन आपको पढ़ने लिखने से तो मतलब है नहीं नंबर देखने से मतलब है नहीं आपको सिरफ लोगों के मन में कहीं न कहीं डाउट पैदा करना है और आप कह रहे हैं फिर जब चुनाम हो जाएंगे अगर हम आरेंगे तो जनता जो है जो कर परफ़ प्रोटसाहन कर रहे हैं जो बहुत डेंजरस गेम है लेकिन शेहजाद पुनावाला नावी आनी के चुनाव से पहले चार दिन पहले ईवियम का वीवी पैट का रोना था इस चुनाव में फिर से तब भी सुप्रीम कोट का वर्डिक्ट आया था अब भी सुप्रीम क सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आया है इलेक्टोरल रोल्स की भी चर्चा होती है उसमें भी सुप्रीम कोर्ट जाते हैं सुप्रीम कोर्ट वापस भेज देता है लेकिन फिर भी ये मुद्दा उठाना है मैं पूछना चाहती हूँ क्या ये आदत हो चुकी है या ये अब ह पहर का डर सतारा आये इसलिए वापस EVM का बहाना उजागर हो रहा है देखे नाविका जी पहले दो फेस के बाद ये लोग पस्त हुए गूसे दो फेस के बाद ये लोग ध्वस्त हुए और अब इनका सुर्यास्त हो चुका है पांचवे फेस के बाद तो जन्ता ने जिसको लुल बना दिया है 14 में 17 में 19 में 22 में 23 में उनका मानसिक संतुलन इस प्रकार से हो जहां पर की वो संविधानिक संस्थाओं पर इस प्रकार का कुठारा गात करें ये कोई अस्वाभाविक बात नहीं है ये एक्सपेक्टेड लाइन्स पर कर रहें क्योंकि EVM तो बहाना है अ उस समय पर कंप्लेंट नहीं किया था आज कंप्लेंट कर रहें जब दो या तीन फीसद का डिफरेंस है फॉर्म 17C सब के पास होता है और ये फॉर्म 17C केवल एक सीट का नहीं ये तो पोलिंग बूत तक का होता है जिसका मतलब की एक-एक वोट को गिना जाता है कैंडिडे वर्ट करना है और वो किस से आज पस्चिम बंगाल के हाई कोट ने एक बहुत महत्वपूर्ण दिरने सुनाया है यह समविधान बचाओ कर नाटक और डोंग रचते ना पैरा 332 में लिखा है कि जिस प्रकार से मुस्लिम आधार पर आरक्षन दी गई ममताजी की सरकार के द हुए मेरे OBC भाईयों बहनों का इतना बड़ा नुकसान मतलब की वाई का नुकसान M के चलते हो चुका है यह MY की पार्टी के बार और यह कोई पहली बार नहीं है यह बार बार करनाट का आंध्रा केंद्र में बाकी जगे पर भी मुस्लिमों को आरक्षन देने के चक्कर मे समविधान का शरीर नश्ट करना और OBC SCST के कोटे से देने की बात और आज तो राहूल गांदी का वीडियो सामने आ गया है उन्होंने कहा कि इंदीराजी की सरकार हो मनमोहन जी की राजीव जी की सरकार हो हमने हमेशा ऐसा सिस्टम बनाया जो अत्ताकतित पिछड़े पर देना समविधान के खिलाफ है या नहीं है और इस चक्कर में OBC के अधिकार पर जो आज कुठारगात हुआ है उस पर जवाब दे मैं कह सकता हूं आज जो लोग घूम कर आए हैं उनकी जमीन तो बची नहीं यह प्रोविजनली हार मान चुके है फाइनल हार 4 जून को मा हाली देगे मनोज आदव जी काउंटर देखे अगर नाविका जी कोई एप है कहीं पर आंकड़े हैं और आप आप चाहती है या देश जानना चाहता हो जान सकता है तो यह चुनावायों को जो मैंने सब्द का वो गलत थोड़ी नहीं का बिल्कुल सही मैंने कह दिया तो उ नसा वसाक कर देते हैं जैसे उत्तर प्रदेश में नसे का चलन भी बहुत तगड़ा है आप तो बोरे में पकड़ी जाने लगी है वो पताने क्या चिलम उलम टाइप का नसा होता है तो चुनावायों को कौन सी आपने बूटी सुगा दिये जो 11 दिन लग जाते हैं इस पे मामू के प्रोटेक्शन में आप खड़े हो गए ये बात भी तो जनता जानना चाहती है हमें आपती है आपको क्यों नहीं आपती है क्या कोई खालू को आला भी रिस्ता है क्या अगर सहजात पुनावाला जी आप जबाद देने हैं सच्चा मैं तो मैं क्या कहूं ये किस तरह की भाषा और ये क्या आरोप है मामू है खालू है मुझे नहीं पता कि इस तरह की भाषा कभी किसी ने इस्तेमाल की हो चुनावायोग की तरफ लेकिन मैं सिर्फ इतना कहती हूं कि ये कोई भी एप नहीं है ये एप एक संविधानिक संस्था ने लगाई है है आपको संस्थाओं पर विश्वास नहीं है आपको एवियम पर विश्वास नहीं है आपको तो किसी चीज़ पर विश्वास नहीं होगा तो सिस्टम चलेगा कैसे ये मैं नहीं जानती लेकिन मैं आ रही हूं शैजाद जी बिल्कुल आ रही हूं आपके पास लेकिन पहल नाविका उन्होंने व्यक्तिगाट टिपणी की है मुझे उम्मीद है कि अगर ऐसी व्यक्तिगाट टिपणी आप स्विकारती नहीं है तो मुझे बोलने का मौका देंगी धन्यवाद आपका नाविका जिस जवाब दीजे नाविका आप आपसे चाहूंगा कि मेरी बात को आने दिया जाए ना की बीच में हस्तक शेप हो नाविका जिन लोगों ने देश को मुख्यमंत्री पद को और पार्टी के अध्यक्ष्टा के पद को अपने बाप की जागीर समझ के रखा हो उनको लगता है समविधानिक संस्था जो देश क जागात के थे लिए प्रॉटा मॉज यह बताओ की तुमारी प्चाहि की और तुम्हारे भतीजिक यह कि नवाली आख़्ों में लगताओं उनको अजए उनको छीन कर दिया है यादव समाच का उस पर बोलने कि तुम्हारी हैस्टा है तो मामू का दिया है किया मुशलमानो को तुम्हारी खालू का दिया है क्या मुसलमानो को अरे बताओ नो करने के लिए आज चुनाव आयोग ने दोनों पक्षों को कहा है दोनों पक्षों को कहा है कि क्योंकि देश का देश का फैबरिक आप सोशल फैबरिक खराब करें हम तो रिक्वेस्ट कर सकते हैं हम तो रिक्वेस्ट कर सकते हैं मैं सिरफ इतना कहूंगी एक गलती करें तो दूसरे को भी गलती करना नहीं चाहिए मैं शहजाद जी आप बैठिये ना आप तो बात कहें चुके आपकी पूरी बात मैंने सुनी है शहजाद जी नाविका जी हम डिबेट करने आपके पूरी बात सही है जनता ने आपकी पूरी बात सुनी एक सेकंड मैं मेरी पार्टी का अधिकरित नुमाइंदा होने क के नाते एक अच्छी डिवेट करने आता हूँ, मैं किसी से व्यक्तिकत नहीं होता हूँ, पर आज जिस प्रकार से इसने मेरे परिवार पे हमला किया है, मैं भारते जनता पार्टी के ओर से इनके साथ डिवेट में नहीं बैठूँगा, आप डिवेट चलाइए और इनसे बहुत बड़े दल के बहुत बड़े राष्टिय प्रवक्ता हैं, और आप सबका दिल जीतने के लिए, और आप सक्षम भी है, और आप काबिल भी है इसके लिए, मैं तो कह रहे हूँ कि ये बिलकुल सही नहीं है, मैं बिलकुल आपत्ति जता चुकी हूँ इस पर, और इस इतने दिनों के बाद लॉट कर आए हैं, मैं, मनोज यादव जी मुझे लगता है, मुझे लगता है, हमें एक सीमा में रहना चाहिए, हमें एक सीमा में रहना चाहिए, और ये सीमा हम सबके लिए सही है, हम सबके लिए सही है पिल्कुल आप मैं इस डिबेट में कभी भी नहीं चाहूंगी मेरे किसी भी आदर्निय पैनलिस्ट के साथ इस तरह से हो और मैं समझती हूँ और मैंने पहले ही अपनी आपती जताई थी लेकिन मेरे साथ यहां तहसीन जी भी बैठे है और मैं माफी मांगती हूँ शहजाद जी आप बैठे तो सही उत्तेजित मत हो पांच फेज हो चुके हैं छटा होने वाला है और हम सब मिलकर इस देश को आगे लेकर जाएंगे कोई अलग-अलग थोड़ी है तो हमारे बीच में मत भेद हो सकते हैं मन में मन भेद मत करिए और मैं इतना ही